देख रही हैं JKUT7 में आपका दोस्त मोहम्मद रफ़ी। भारत माँ की जय, भारत माँ की जय, जय श्री राम के नारे, जय श्री राम के नारे। अगर हिंदुस्तान के अंदर भारत माता के नारे लग रहे हैं तो ये जो बीडीसी वाले हैं इनका मसला क्यों नहीं हल हो रहा है? आज पूरे पाडर में, मैं कहना चाहता हूं मोदी साहब, आज पूरे पाडर में, पूरे पाडर के अंदर भारत माता के नारे लगे, जय श्री राम के नारे लगे। आज जो ये लोग नारे लगा रहे हैं, ये खुद कह रहे हैं कि हमने 20 अप्रैल का टाइम दिया कि हमारे खाते में अगर 4000 सैलरी आई तो हम काम करेंगे, अगर नहीं आई तो हम गवर्नमेंट का जो अम्यूनिशन हमारे पास पड़ा है, गोला बारूद पड़ा है, तो वो हम गवर्नमेंट के सुपुर्द कर देंगे। और ये लोग जो हैं, ये अपना बाल बच्चा जो है वो दिहाड़ी लगाकर उनको पाला पोसा जाएगा। तो मैं कहना चाहता हूं कि इस वीडियो को शेयर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। कहना चाहता हूं भाजपा सरकार से कि जो लोग चिल्ला रहे हैं, रो रहे हैं, तो इनकी मांगे क्यों नहीं पूरी होती हैं? मैं कहना चाहता हूं एलजी मनोज सिन्हा को कि अगर पाडर के अंदर, पूरे हिंदुस्तान के अंदर, पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर ये लोग चिल्ला रहे हैं तो इनका मसला क्यों नहीं हल होगा? जब कब्रिस्तान में पहुंचेंगे, जब शमशान घाट में पहुंचेंगे। हमारे दविंदर राणा, रविंदर राणा कहते हैं तुसी बैठी जाओ, कोई चिंता नहीं है। ये चिंता वाली गल केड़ी आ गई है? चिंता वाली गल केड़ी आ गई है कि जेह्ड़ी चिंता लोगों नूं, लोग जेह्ड़े चिंता विच फसे दे ने, चिंता नूं क्यों नहीं पूरा कर दियो? तो आइए अब आपको मैं तस्वीरें दिखा जा रहा हूँ JKUT7 के माध्यम से पाडर की, कि ये देखिए भारत माता के नारे लग रहे हैं और जय श्री राम के नारे लग रहे हैं। इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और मैं कहना चाहता हूं अपने चैनल के माध्यम से कि जल्द से जल्द ये जो बीडीसी है तो इसका जो जल्द से जल्द जो मुद्दा है, इनका मसला हल कीजिए। तो आप देखते रहिए JKUT7 Mohammad Rafi के साथ। शुक्रिया, धन्यवाद।
भारत माता की जय। भारत माता की जय।
जय श्री राम। तो आइए, आज जो हमारा यहाँ वीडीजी का जो आपस में इन्होंने लोगों ने मीटिंग रखी, तो इन्होंने मुझे बुलाया कि भाई साहब ऐसी ऐसी बात है। तो जैसे इन्होंने कॉल की, मैं तुरंत
जज ने जो फैसला दिया है हम उसकी स्वागत करते हैं कि इन्हें चार हज़ार दे दो, और वो चार हज़ार अगर हमारे लोगों को बीस अप्रैल तक अगर मिल जाती है तो हम गवर्नमेंट का भी धन्यवाद करते हैं, हम कोर्ट का भी धन्यवाद करते हैं। पर हमारे लोगों ने आज एक फैसला लिया है कि 20 तारीख तक अगर हमारी अकाउंटों में सैलरी 4000 के हिसाब से नहीं आई, गवर्नमेंट का भी धन्यवाद करते हैं, हम कोर्ट का भी धन्यवाद करते हैं। पर हमारे लोगों ने आज एक फैसला लिया है कि 20 तारीख तक अगर हमारी अकाउंटों में सैलरी 4000 के हिसाब से नहीं आई।
तो अब हम फाका कशी के शिकार होने वाले हैं। हम ये बंदूकें जो सरकार ने हमें दी थी, ये हम सरकार के हवाले करने जा रहे हैं। तो बहुत जल्द अगर कोई फैसला सरकार नहीं लेती है तो बंदूकें जमा करवा देंगे, तो ताकि कहीं हम रोड पे बजरी शजरी तोड़ के अपने बीवी बच्चों को पालने का प्रबंध करेंगे। क्योंकि सरकार के रवैया जो है वो तो 18 और 20 के चक्कर में, उस चक्कर में फंस गई है कि रोज़ कभी एक बहाना, कभी दूसरे बहाना, कभी तीसरे बहाना। जब माननीय अपना अमित शाह जी ने पिछले साल 2 मार्च को ऑर्डर दिया था कि इनके 4000 के हिसाब से इनको सैलरी दी जाए, तो फिर सरकार इसमें इतने विलंब क्यों कर रही है? ये जानबूझकर हमें लटका क्यों रही है? कहीं ऐसा तो ना हो कि ये फजूल में हमें इंतज़ार करवा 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 के 20 साल तो ऑलरेडी हमारे ज़ाय हुए, इससे आगे भी जो 2-4 साल हमें मजदूरी करने के लायक हम हैं तो उसको भी ज़ाय करवाएंगे। आज हर आदमी कहता है नहीं जी इनको अठारह हज़ार नहीं देंगे तो इनके बीवी बच्चे, इनके परिवार कैसे चलेगा? तो भाई हमें चार हज़ार से क्या चलना है? तो चलो चार हज़ार हमें भीख ही सही, तो कम से कम दे तो दो। तो मैं सरकार से और पार्टी से और इस अपने डिपार्टमेंट से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर 20 अप्रैल तक ये फैसला ये हमारे अकाउंट में सैलरी डाल देते हैं तो ठीक है, नहीं तो धन्यवाद, हम आपके हथियारों को आपके हवाले कर देंगे। तो आज के बाद आप भी आज़ाद रहो तो हम भी आज़ाद रहें।
तो जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना होगा, जो ये कह रहे हैं इनकी बात तो बिल्कुल सही है। अगर किसी को अठारह हज़ार दी जाती है तो ये मानने के लिए भी तैयार है, अगर उनको अठारह हज़ार दिए जाते हैं इस पर भी कोई एतराज़ नहीं कर रहे हैं। अगर इनकी जो चार हज़ार गवर्नमेंट ने बताए हैं कि इनको हमें चार हज़ार चाहिए, ये अपने ही हक मांग रहे हैं चार हज़ार इनको, क्योंकि बीस अप्रैल तक ज़रूर मिलना चाहिए। मैं सरकार से भी गुजारिश करना चाहता हूँ कि इनका पैंतीस हज़ार परिवार है, इनका कोई दरबदरी ना करें, क्योंकि आप ही इस भारतीय जनता पार्टी ने इस वीडीजी मेंबर को बनाया है और यही।